मैं ये आपसे निवेदन कर रहा हूँ कि भाजपा द्वारा संस्थानों की हत्या का देश झेल रहा है दंश। भाजपा द्वारा संस्थानों की हत्या का देश झेल रहा है दंश। अब वो संसद को मार रही ऑपोजिशन की भाषणों के अंश काट रहे हैं। ये एक नया तरीका निकाला गया है गैरतांत्रिक, अगणतांत्रिक व्यवहार का। भाजपा को लगता है कि विपक्ष के बिना वो चला लेगी देश। कांग्रेस की आवाज़ को दबाने के लिए नए नियम बनाए जा रहे हैं जिसके द्वारा वो ये कर सके। इस तानाशाही, इस निरंकुशता का चेहरा पिछले <clears throat> कुछ दिनों में संसद में बड़े नंगे रूप से दिखा है इस सत्तारूढ़ पार्टी और इस सरकार का, जिसने बार बार चाहे वो श्री राहुल गांधी के स्पीच के बड़े बड़े हिस्सों में शब्द निकालने की प्रक्रिया हो, शब्दों को निष्कासित करने की प्रक्रिया हो, एक्सपंक्शन की, या वही प्रक्रिया हो माननीय श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी के वक्तव्य से, या कुछ हद तक जयराम रमेश जी के वक्तव्य से भी, और उसके बाद मिस रजनी पाटिल के निलंबित होने की प्रक्रिया। मैं आपको इन सबको बहुत संक्षेप में बताना चाहता हूँ, लेकिन बात सिंपल सरल ये है कि अब संसद में भी ये सरकार और ये सत्तारूढ़ पार्टी ये डराने की, धमकाने की, अत्याचार गणतांत्रिक नियमों के साथ, संविधान के साथ, उसूलों के साथ करने की प्रक्रिया शुरू करने में जुट गई है। वो नहीं चाहते कि संसद सहमति से चले, समन्वय से चले। वो चाहते हैं टकराव हो और टकराव से चले। टकराव के नए नए पहलू निकाले जा रहे हैं। आप सबने जो जनता के समक्ष अब दो तीन दिनों से हैं, वो सभी वक्तव्य पढ़े हैं, देखे हैं, सुने हैं, जो माननीय राहुल गांधी जी ने दिए, माननीय खड़गे जी ने दिए, और आपके पास उनके टेक्स्ट भी हैं, सबको मालूम है। आप ये बताएँ कि गैर संसदीय इसमें एक शब्द अगर मुझे बता दे कोई, दुर्वचन एक वाक्य बता दें, मानमर्दन किसी संस्था का हुआ है वो बता दे मुझे, आपत्तिजनक या गाली गलौच वाला कोई शब्द इस्तेमाल हुआ है वो दिखा दे हमें, अभद्र मानहानि वाले शब्द, क्या चीज है जिससे आपने ये शब्दों को निष्कासन करने, एक्सपंक्शन वाली प्रक्रिया की?
और इससे ज़्यादा शिष्टाचार के साथ शिष्टापूर्वक राहुल गांधी जी और खड़गे जी ने जो बोला है, वो सभी तथ्यों के आधार पर बोला है। बल्कि इतनी मजाकिया एक प्रवृत्ति दिखाई है सरकार ने कि प्रश्नों को भी निष्कासित करने का प्रयत्न किया गया है, प्रश्नों को भी निष्कासित किया गया है। जो दोनों सदनों के अध्यक्ष हैं, प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स हैं, वो हमारे संविधान के इस अंग के रक्षक हैं, स्तंभ हैं, संरक्षक हैं और सबसे पहले संरक्षक हैं स्वतंत्र, खुले रूप से अपनी बात रखने के सिद्धांत का पालन करने के लिए। ये एक मौलिक स्तंभ है हमारे गणतंत्र का कि हम स्वतंत्र रूप से निष्पक्ष, निडर रूप से, स्वतंत्र रूप से, खुले रूप से अपने विचार संसद में रख सकें और उसके संरक्षक ये लोग हैं, ये अध्यक्ष हैं, क्योंकि संसद हमारे गणतंत्र का मंदिर है। उनके कवच के बिना, उनके संरक्षक के बिना, उनकी सुरक्षा के बिना ये स्वस्थ <clears throat> संसदीय विचार विमर्श कैसे होगा? डिबेट खत्म हो जाएगा। स्वतंत्र <clears throat> बोलना जो हमारे संविधान की नींव है वो खत्म हो जाएगा संसद के अंदर। हम सबको खड़े होके इसको बचाना है और अगर आप स्वतंत्र, खुला, निडर, पारदर्शी विचार विमर्श नहीं अलाउ करेंगे संसद के अंदर, तो कहाँ आपकी गणतंत्र प्रणाली बचेगी? वो अपरिवर्तनीय तरीके से खतरे में पड़ जाएगी। आखिर संसद को देश का सबसे व्यापक, सबसे बड़ा गणतांत्रिक जांच का आयोग माना गया है। इससे बड़ा आयोग कहीं नहीं है। वो अपना काम कैसे करेगा अगर आप उसका गला घोट देंगे इस प्रकार के नियमों द्वारा, जिसमें आपने शब्दों को निष्कासन किया, इतने सारे वाक्यों को जिनका कोई एक्सपंक्शन के नियम से सरोकार तक नहीं है। अगर आप उठा के पढ़ें 380 लोकसभा में, और यही रूल है राज्यसभा में, तो जितने मैंने शब्द कहे आपको, अभद्र, मानहानि, गाली गलौच, असंसदीय, एक शब्द बता दें, उसके अलावा आप 380 को लागू नहीं कर सकते, तो फिर कैसे किया आपने निष्कासन इन शब्दों का? और इसका सिर्फ एक कारण है, सरकार का प्रेशर, दबाव, दुष्प्रभाव, ये नियंत्रण और कमांड सन, सन की कमांड फ्रीक सरकार है, जो हर चीज को नियंत्रण फ्रीक, नियंत्रण सन, सन की सरकार है। और अब ये विधायिका में भी यही कर रहे हैं। 10 तारीख को इसका एक और नया उदाहरण मिला आपको, एक और नया अभूतपूर्व उदाहरण। ऐसी ऊंचाइयां इस अभूतपूर्व उदाहरण में हैं, लेकिन दुखद मिसाल बनेगा ये भविष्य के लिए।
किसका? तानाशाही का और निरंकुशता का। और इसके कारण पूरी राजनीतिक सामूहिक रूप से जो विपक्ष का राजनीतिक स्पेक्ट्रम है वो सदन से बाहर चले गए थे दस तारीख को। मिस रजनी पाटिल एक पंद्रह मिनट की सर्जिकल स्ट्राइक, शल्य चिकित्सा चिकित्सा जिसको सरकार बहुत शौक से बात करती है, उसके अंतर्गत निलंबित हुई। आरोप है एक वीडियो रिकॉर्डिंग के विषय में। पहली बात, कोई उनको कारण बताओ नोटिस, कोई प्रक्रिया, कोई अवसर नहीं दिया गया। दूसरी बात, अगर आप रूल दो सौ सत्तावन, टू फिफ्टी सेवन पढ़ें जिसके अंतर्गत ये किया गया, तो लागू ही नहीं हो सकता। उसमें बड़ा साफ लिखा है कि ये इसके लिए हो सकते हैं निलंबित अगर, और मैं कोट कर रहा हूं, परसिस्टेंट एंड विलफुल, बार बार और जानबूझकर आप अगर हाउस को चलने न दें या ऐसा वातावरण पैदा करें कि माननीय अध्यक्ष हाउस को चला ना सकें। अभी तक मिस पाटिल ने कोई जवाब नहीं दिया कि उनको अवसर नहीं मिला, लेकिन अगर ये मान भी लिया जाए कि किसी ने वीडियो बनाया जो कि अभी किसी रूप से माना नहीं गया है, तो भी वो परसिस्टेंट एंड विलफुल ऑब्स्ट्रक्शन कहाँ हो सकता है? जानबूझकर बार बार परसिस्टेंट। इसीलिए तीसरा पहलू कि ये अगर सब कुछ भी मान लिया जाए तो एक पहली बार की गलती है जिसमें कि हमेशा से चेतावनी ज्यादा से ज्यादा अगर ये हुआ है मानी जाती है, न कि निलंबन। चौथा, इसमें जो सबसे बड़ा मूल सिद्धांत होता है कानून का, जिसको प्राकृतिक न्याय कहते हैं, नेचुरल जस्टिस, उसका तो पूरी तरह से उल्लंघन हुआ है। इंक्वायरी आपने कही कि हम करेंगे, उससे पहले निलंबन कर दिया। इंक्वायरी शुरू नहीं हुई उससे पहले निलंबन कर दिया। नोटिस देने से पहले निलंबन कर दिया। इंक्वायरी कंप्लीट नहीं हुई उससे पहले निलंबन कर दिया। तो जो भी आम संतुलन या संतुलित प्रक्रिया के नियम हैं उनको आपने बाहर फेंक दिया खिड़की के। पांचवा, माननीय प्रधानमंत्री लगभग 90 मिनट या 75 मिनट से ज्यादा बोले, उनके स्पीच में कोई ऐसा व्यवधान पैदा नहीं हुआ, नहीं तो बोल ही नहीं पाते 90 मिनट तक, जिससे कि रूल नियम दो सौ सत्तावन, टू फिफ्टी सेवन लागू होता कि ऑब्स्ट्रक्शन हाउस का ऐसा हो कि हाउस चल ना पाए, चल नहीं पाता तो इतनी लंबी वक्तव्य कहां से आता, भाषण कहां से आता। छठा, ऐसे कई और उदाहरण हैं पुराने बीते हुए समय के। आज की सत्तारूढ़ पार्टी के मेंबरान द्वारा ज्यादा से ज्यादा उसमें चेतावनी हुई है या कोई एक्शन हुआ ही नहीं है। इस प्रकार से किसी को ह्यूमिलिएट करना, बार बार उनका नाम लेके और खड़ा करना कटघरे में संसद में और फिर निलंबित कर देना बिना किसी प्रक्रिया के, ये असंगत है, अति है और सिर्फ पक्षपात से, सरकार के दबाव से किया गया है। हम ये कहना चाहते हैं कि अध्यक्ष महोदय को इस सरकार के अनुरोध को नहीं मानना चाहिए था, जो कि एक तरफा है, पक्षपाती है और सभी गणतांत्रिक नियमों के विरुद्ध है। हम ये भी कहेंगे आठवें पहलू में कि अगर कोई भी आँख बंद करके पट्टी बाँध कर भी देखने का प्रयत्न कर ले संसद टीवी उस दिन का, तो आप देखेंगे पक्षपात की कितनी बड़ी ऊंचाइयाँ उस दिन आई हैं। ट्रेजरी बेंचेस और विपक्ष के बीच में कोई अनुपात ही नहीं है कवरेज का। एक फ्रैक्शन भी, एक छोटे से छोटा हिस्सा भी विपक्ष का नहीं दिखाया गया है। अगर तुलनात्मक रूप से आप देखें माननीय प्रधानमंत्री के भाषण के समय की संसद टीवी की कवरेज। अब संसद टीवी इस बरगलाने वाली प्रक्रिया में है कि वो एक सरकारी डिपार्टमेंट है या प्रवक्ता है सरकार का, न कि संसद का एक चैनल, तो आप समझ सकते हैं कि गणतांत्रिक लोकतांत्रिक संतुलन कहाँ चला गया है। पक्षपात सबसे बड़ा एक आज सिद्धांत बन गया है। हम मानते हैं कि ऐसा जो हुआ है, पक्षपात, असंवैधानिक सिद्धांत, गैर गणतांत्रिक, गैर संसदीय और जो एक प्रकार से विधायिका की पूरी प्रोसीडिंग्स को नीचे ले आया गया है, ये सामूहिक रूप से भर्त्सना योग्य है। और हम समझते हैं कि ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें उस दिन तो हमने बाहर आए ही हैं, अब एक दिन और बचा है संसद का, कल सुबह मीटिंग है, आगे के लिए क्या किया जाएगा उसका निर्णय कल सुबह होगा।